सभी सम्मानित भाई बहनों तथा प्रदेशवासियों, मैं बहुजन समाज पार्टी की ओर से अपनी बात देश के हृदय प्रदेश उत्तर प्रदेश में वर्तमान में अठारहवीं विधानसभा के लिए हो रहे आम चुनाव में आप सभी की प्रत्यक्ष व परोक्ष रूप से पूरी पूरी ईमानदार भागीदारी की पुरजोर अपील के साथ शुरू करना चाहता हूँ। वैसे भी यूपी के वर्तमान आम चुनाव को किसी भी प्रकार से कम करके न आंकें, बल्कि इसको जात पात, धर्म, संप्रदाय आदि के भेदभाव तथा स्वार्थ आदि से ऊपर उठकर अपने जीवन की दिन प्रतिदिन जटिल होती जा रही महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी, पलायन की व्यवस्था, जान माल एवं इज्जत आबरू की असुरक्षा आदि की गंभीर समस्याओं के निदान के रूप में ही देखें तो बेहतर होगा। तभी आप सभी मेहनतकश समाज के लोगों की अपनी कमर तोड़ मेहनत का सही फल आपको व आपके परिवार को यहाँ मिल पाएगा तथा आगे चलकर आप सभी लोग तनाव व घुटन वाले माहौल से निकलकर अपने अपने ढंग से अपना ईशांत, तनाव मुक्त व सुखी पारिवारिक जीवन जी पाएंगे। अतः यह चुनाव आगे चलकर आपकी अपनी खुशी व खुशहाली का सही मार्ग प्रशस्त कर सकता है, बशर्त कि आप विभिन्न पार्टियों की वादे खिलाफी, जुमलेबाजी, इसके संकीर्ण राजनीतिक एजेंडे के बहकावे में तथा फिर से दिए जा रहे लुभावने चुनावी वादे आदि के चक्कर में न आए। इन सब चुनावी छलावों व इन छलावों से ग्रस्त जीवन अपने बहुत देख लिए और सह भी लिए। इससे इनसे आपकी समस्याओं का समाधान नहीं हो पाया। बस रोजी रोजगार की ही प्राथमिकता ही एकमात्र सही समाधान है। कुल मिलाकर BSP का यही कहना है कि आप लोग इस चुनाव में अपने एक बहुमूल्य वोट के संवैधानिक हक की बदौलत यहाँ यूपी में सर्वजन हिताय व सर्वजन सुखाय के आदर्श सिद्धांत व नीतियों पर चलने वाली आयरन लेडी बहन कुमारी मायावती जी की जानी मानी व परखी हुई ऐसी सरकार पुनः बना सकते हैं, जो कहने में कम व जनहित के काम करके दिखा दिखाकर जनता का भरोसा जीतने में ज़्यादा विश्वास करती हैं। ये बातें केवल कहने की नहीं हैं, बल्कि ये सर्वोदित विदित है कि माननीय बहन जी जो कहती हैं वे करती हैं। उत्तर प्रदेश के लोगों ने अब तक चार बार उनका कड़क शासन देखा है, जिससे ये साबित है कि BSP ही अकेली ऐसी पार्टी है जिसकी कथनी व करनी में अंतर नहीं है। जग जाहिर है कि BSP की सरकार सबको सुरक्षा, न्याय तथा गांव देहातों को भी विकास का भागीदार बनाकर अपना राजधर्म निभाती है।
जबकि यहाँ यूपी के लोगों ने विरोधी पार्टियों की सरकारों में राजनीति का अपराधीकरण व अपराध का राजनीतिकरण के साथ साथ धर्म का संकरणीय राजनीति के लिए दुरुपयोग, कानून का भेदभाव एवं राजनीतिक द्वेषपूर्ण इस्तेमाल, सत्ता में रहने पर अपने आप को कानून से ऊपर समझकर जनता को अपनी मन मर्जी का बंधक गुलाम समझने का अहंकार बहुत देख लिया है, जिससे मुक्ति पाने का अब समय आ गया है। स्वाभाविक है कि आप लोगों के एक एक वोट की ताकत से बड़े से बड़े का अहंकार टूट सकता है और आम जनता के हित व कल्याण को समर्पित BSP की सरकार यहाँ सत्ता में पांचवी बार आ सकती है। वैसे भी आप लोग अब तक ये अच्छी तरह से समझ चुके हैं कि लोगों की जातिगत व धार्मिक भावनाओं आदि से खिलवाड़ करने, अपना राजनीतिक हित साधने वाली पार्टी, इनकी सरकारें सर्व समाज के हित व सुरक्षा व इनका विकास नहीं कर सकती हैं। इसलिए BSP की सरकार में लोगों की रोजी रोटी, भूमिहीनों को जमीन, आवास व इनकी सेहत, शिक्षा व सुरक्षा जैसी बुनियादी ज़रूरतें व सुविधाओं पर अधिक से अधिक ध्यान दिया जाता है। अर्थात BSP सरकार में विकास का लाभ गांव-गांव, गली-गली, शहर-शहर में गरीबों के साथ ही साथ सभी लोगों को बराबरी से मिलता है, जबकि दूसरी पार्टियों की सरकारों में कुछ मुट्ठी भर पूंजीपतियों, धन्ना सेठों व सत्ताधारी लोगों का ही विकास हो पाता है। ये सब जनभावना व राष्ट्रीय हित के साथ खिलवाड़ नहीं तो और क्या है। यही कारण है कि यूपी की वर्षों से चली आ रही गरीबी, पिछड़ापन तथा बेरोजगारी के कारण पलायन की जटिल समस्या आदि किसी भी प्रकार से यहाँ कम होने का नाम नहीं नहीं ले रही हैं और आपका घर परिवार दुखों भरा जीवन घुट घुट जीने को मजबूर है। ऐसे में ही यहाँ यूपी की लगभग दो तिहाई जनसंख्या रोजी रोटी के अभाव में थोड़े से सरकारी मदद के सहारे लाचार जीवन जीने को मजबूर हो रही है। क्या ये अति दुखद व दुर्भाग्यपूर्ण नहीं है? यूपी के लोगों के इस दुर्दशा व व्यवस्थापूर्ण जीवन को भी सरकारें अगर अपनी उपलब्धि मानती हैं तो आप फिर उस सरकार से आगे अपने भले की कोई अच्छी उम्मीद नहीं कर, करें तो ये बेहतर होगा। अब अंत में मुझे सभी प्रदेशवासियों से यही कहना है कि सर्वजन सर्व समाज का हित BSP में ही सुरक्षित है।
तथा इसके इसके आयरन लेडी बहन मायावती जी के नेतृत्व का अटल विश्वास सर्वजन हिताय व सर्वजन सुखाय की नीति के तहत चलकर कानून द्वारा कानून का राज के माध्यम से ही यहाँ सर्व समाज की सुरक्षा, सम्मान व विकास का गुड गवर्नेंस सुनिश्चित करना है। अब फैसला आपके हाथ में है, लेकिन हमेशा याद रहे कि आप अपने वोट के अधिकार का केवल सम्मान ही नहीं करें, बल्कि इसे मूल अधिकार मानकर इसकी जी जान से हिफाजत भी करें। इसलिए अंबेडकरवादी पार्टी BSP की आप सभी लोगों से यही अपील है कि सावधान रहें, आपका वोट बहुमूल्य है, आपका कोई वोट खरीदा ना खरीदा ना जा सके, कोई वोट लूटा ना जा सके, कोई वोट पड़ने से ना रहे रह जाए तथा जाति बिरादरी, पैसा, मंदिर, मस्जिद या मात्र भावनाओं के नाम पर कोई स्वार्थी अपने जाल में फंसाकर आपके वोट का दुरुपयोग ना कर ले, अर्थात प्रजातंत्र की पूरी जी जान से रक्षा कर जगह वह बार बार करनी है। तभी खासकर संविधान निर्माता भारत रत्न परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा हर महिला, पुरुष व गरीब अमीर को एक व्यक्ति एक वोट का समतावादी अधिकार देकर अपनी अच्छी अच्छी सरकार बनाकर अपना उद्धार समय करने का सपना यहाँ सर, साकार हो सकता है, जिसकी ज़रूरत आज के समय में यहाँ सभी लोगों महसूस कर रहे हैं तथा BSP जिस प्रयास में हमेशा ही अग्रणी व लगातार अग्रसर है, जो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का बताया हुआ रास्ता है। यूपी में हो रहे वर्तमान विधानसभा आम चुनाव में BSP के उम्मीदवार को सफल बनाकर बहन कुमारी मायावती जी को रिकॉर्ड पांचवी बार यूपी का मुख्यमंत्री बनाकर अपना भविष्य उज्जवल करने के साथ साथ विशाल आबादी वाले इस गरीब व पिछड़े राज्य उत्तर प्रदेश के बहु प्रतिष्ठित विकास व खुशहाली में सम्मानित भागीदारी बने। अब अंत में यही खास अपील है कि आप अपनी पार्टी BSP की एक बार फिर बहु मजबूत सरकार बनाएं ताकि सत्ता की मास्टर चाबी के जरिए यहाँ जिंदगी के हर पहलू में सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय के हिसाब से ही नीति तैयार करें। बहुजन समाज व स्वर्ण समाज में से भी समस्त गरीबों, मजदूरों, किसानों, छोटे व्यापारियों, महिलाओं, युवाओं, बेरोजगारों आदि के जीवन को दुख, तनाव व असुरक्षा आदि से निकालकर उन्हें आत्म सम्मान व स्वाभिमान के साथ सुखी व खुशहाल खुशहाल बनाया जा सके। BSP इसके लिए सदा आप सबकी हमेशा आभारी रहेगी। धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।